अभी तक अपन ने ये पढ़ा कि जो IoT के लेवल्स हैं उन लेवल्स में आ, सबसे पहला लेवल था आपका लेवल वन, जिसमें क्लाउड स्टोरेज नहीं होता। आप मोबाइल के थ्रू एयर कंडीशनर को डायरेक्टली चलाते हो, जिसमें टेम्परेचर सेंसर उसका काम करता है और डेटा कलेक्शन के आधार पे जो एनालिसिस होती है उससे अपन वहाँ मोबाइल फ़ोन से अपन काम करते हैं। इसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, इसमें एक सेंसर होता है, डेटा जो है लोकल स्टोर होता है, डेटा एनालिसिस होती है और मॉनिटरिंग वगैरह जो भी है आपके किसी ना किसी एप्लीकेशन के थ्रू, वो कोई भी एप्लीकेशन हो सकता है या वेब एप्लीकेशन हो सकता है, उसके द्वारा आप करते हो। वेब एप्लीकेशन लिखा है का मतलब लोकल कंप्यूटर से भी आप उसको चला सकते हो, लैपटॉप से भी चला सकते हो, मोबाइल से भी चला सकते हो। यहाँ पे एक मोबाइल की फ़ोटो बनी हुई है। दूसरे में हमने क्या देखा कि क्लाउड स्टोरेज आ गया, नया चीज़। तो यहाँ पे एनालिसिस जो है वो क्लाउड में नहीं होता, एनालिसिस जो है अपना तीसरे लेवल पे हो रहा था। तो ये अपना तीसरा डायग्राम था जिसमें क्लाउड जो है वो भी इंक्लूड किया गया और डेटा एनालिसिस जो है यहाँ पे डन किया जाता है। ये अपन ने देखा था अभी तक पिछली क्लास में। अब आते हैं अपन चौथे लेवल पे। चौथा लेवल में क्या होगा, तो पहले इसको पढ़ के सुना देता हूँ मैं। Here the data is definitely voluminous, मतलब डेटा बहुत ज़्यादा आयतन में होता है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा होता है, मात्रा में होता है, ह्यूज होता है। Means the frequency of the sensing done by sensor is faster, इसलिए इसमें जो सेंसिंग होती है ज़्यादा फास्ट होती है। Also multiple nodes are there and they are independent of each other, और इसमें नोड्स की जो संख्या होती है वो भी बहुत ज़्यादा होती है और ये सब के सब स्वतंत्र होते हैं, इंडिपेंडेंट टू ईच अदर मतलब एक दूसरे से बिल्कुल स्वतंत्र होते हैं। Also they upload data to the cloud, और इसमें जो डेटा है वो सीधा क्लाउड में अपलोड होता है। Means all the sensors as shown shall upload the read sensory input, मतलब जो भी सेंसर से यहाँ पे डेटा अपलोड हो रहा है सीधा का सीधा क्लाउड से ही हो रहा है और क्लाउड से फिर अपन पढ़ने का काम करते हैं। समझ गए? ये वाला पॉइंट ही इसमें मेन है, सेकंड वाला। तीसरा पॉइंट है इसमें, here cloud storage is preferred, इसमें क्लाउड स्टोरेज प्रीफर किया जाता है और जाहिर सी बात है इसमें लोकल स्टोरेज को प्रीफर नहीं किया जाएगा। दोनों बातें हैं ना, जब बोल रहा है कि क्लाउड स्टोरेज इज प्रीफर्ड का मतलब यह है कि लोकल स्टोरेज को प्रीफर नहीं किया जाएगा। Analysis done in the cloud, application is totally cloud based, और एप्लीकेशन जो होता है क्लाउड बेस्ड होता है, आप सीधा इसको क्लाउड से ही चला पाओगे, दूसरे चीज़ से नहीं चला पाओगे। आखिरी पॉइंट बोलता है कि based on the data analysis the control action can be triggered through the web और mobile at, क्या लिखा है
Which is a bit complex level where we have.
ये वाला, क्या लिखा है सेंटेंस पता नहीं, छोटा करके देखना पड़ेगा, एप्लीकेशन लिखा है। Okay, so based on the data analysis the control action can be triggered through the web app और मोबाइल एप्लीकेशन। तो आप जो भी काम करना चाहते हो अपने वेब एप्लीकेशन के द्वारा या फिर मोबाइल एप्लीकेशन के द्वारा कर पाओगे।
इजी था ये वाला, समझ में आ गया?
सर सेकंड पॉइंट का और बताना।
सेकंड पॉइंट में ये बताना चाह रहा है कि इसमें जितना भी काम होगा सब कुछ सब क्लाउड में होगा, इस बात को आप पहले समझो। दूसरा चीज़, इसमें नोड्स की संख्या ज़्यादा होती है, सेंसर की संख्या भी ज़्यादा होती है, मतलब सेंसिंग जो है फास्ट होती है, क्योंकि जितने भी नोड्स होते हैं, नोड्स का मतलब होता है जैसे यहाँ पे टेम्परेचर नोड, ये आपका सेंसर नोड, ये आपके प्रेशर टेम्परेचर, ऐसे बहुत सारे नोड्स हो सकते हैं। ये सारे नोड्स से डेटा को सेंस किया जाता है, इसलिए काम फास्ट होता है और क्लाउड स्टोरेज इसमें प्रीफर किया जाता है। ये इसका सेकंड पॉइंट का मतलब है। मतलब ये पहला पहला दूसरा पॉइंट को मिला के अगर समझोगे कि इसमें जो डेटा है बहुत ज़्यादा है और ज़्यादा है इसलिए सेंसिंग भी ज़्यादा फास्ट होगी और नोड्स जो हैं वो ज़्यादा होंगे और एक दूसरे से स्वतंत्र हो गए, इंडिपेंडेंट हो गए।
Yes sir.
And they upload data to the cloud. ये सारे के सारे डेटा को किस में अपलोड करते हैं? क्लाउड में। Means all the sensors as shown shall upload the read sensory input. Sensory input मतलब जो सेंसर से डेटा आ रहा है उसको वहाँ पे अपलोड करेगा वो, ठीक है।
Yes sir.
Now come to the fifth point, मतलब पांचवा लेवल पे आ जाते हैं अपन सीधा। पांचवा लेवल में क्या हो रहा है कि here the data is definitely voluminous, मतलब चौथे की तरह इसमें भी डेटा बहुत ज़्यादा है। Means the frequency of the sensing done by sensor is faster. Also multiple nodes are there and they are independent of each other. ये भी पॉइंट सेम टू सेम है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। The data is collected by coordinator node and send to the cloud. यहाँ पे एक नया चीज़ ये आया कि कोऑर्डिनेटर नोड को लगा दिया गया है। यहाँ पे जो चौथा था उसमें कोई कोऑर्डिनेटर नहीं था, यहाँ पे बीच में कोऑर्डिनेट करने के लिए कोऑर्डिनेटर नोड को इंट्रोड्यूस किया गया है। The data is collected by the coordinated node and send to the cloud. तो यहाँ पे कोऑर्डिनेटर नोड लगा होता है जो डेटा को कलेक्ट करके क्लाउड में भेजने का काम करता है। अब ये कोऑर्डिनेट नोड क्या है?
सर
हाँ बोलिए।
कोऑर्डिनेटर मतलब यूजर?
कोऑर्डिनेटर नोड जो है वो यूज़र नहीं है, उसमें एक आदमी की फ़ोटो बना दिया का मतलब ये नहीं है। इसका एग्जांपल अब ये अपन देखेंगे लेवल फाइव वाला, तब आपको समझ में आएगा। ये एक्चुअली में रियल टाइम है। जैसे आई वी आर एस का नाम सुने हो आप, या क्या बोलते हैं उसको, आई वी आर एस बोलते हैं।
नहीं सर।
एक यार वो वॉइस रिकॉग्निशन सिस्टम नहीं होता, अपन ये दबाइए वो दबाइए बोलते जाता है सामने में फ़ोन लगाओ तो। अपन भाई कॉल सेंटर में फ़ोन लगाते हैं ना कस्टमर केयर में, तो सामने सामने कोई बैठे नहीं रहता बात करने के लिए, अपने को कोऑर्डिनेट करने के लिए कंप्यूटर सिस्टम लगा होता है।
Yes sir.
अपने को अगर मान लो कस्टमर केयर से ही बात करना है तो अपन नौ दबा के बात करना चालू कर देते हैं, लेकिन वो एक दबाव दो दबाव तीन दबाव करके चालू नहीं हो जाता वो। So that is your coordinator node जो अपने को उससे कोऑर्डिनेट करता है।
Yes sir.
तो अपन उस टाइम पे कनेक्टेड होते हैं एप्लीकेशन के द्वारा किसी ना किसी क्लाउड से, क्लाउड के द्वारा फिर कोऑर्डिनेटर नोड जो है जो चीज़ अपने को चाहिए होती है वो चीज़ उठा के दे देता है, ठीक है। तो उसको अपन आई वी आर एस बोलते हैं, क्योंकि ये चीज़ रियल टाइम में हो रही होती है का मतलब ये होता है कि जिस टाइम अपने को ज़रूरत होती है, जिस टाइम पे अपन बात कर रहे होते हैं, उसी टाइम पे ये चीज़ काम करती है। ओके,
Yes sir.
ये आकाशवाणी का केंद्र तो नहीं बनाना पड़ेगा ना धीरे बोलने के लिए, समझ में आ गई ना बात?
नहीं सर।
ओके ओके। अगला पॉइंट बोलता है कि analysis done in the cloud application is totally cloud based. जितना एनालिसिस है चौथे लेवल की तरह इसमें भी क्लाउड बेस्ड है। कंप्यूटेशनली वेरी इंटेंसिव, जो कंप्यूटेशन होता है वो काफ़ी इंटेंसिव का मतलब होता है बहुत ज़्यादा होता है। इसमें कंप्यूटेशन जो है बहुत ज़्यादा होगा, मतलब जितने भी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस हैं उसकी संख्या जो है बहुत ज़्यादा होगी। रियल टाइम होता है, मतलब प्लेन उड़ाने जैसे काम भी किए जा सकते हैं। रियल टाइम का मतलब यही होता है कि जब रियल टाइम की बात आ जाती है तो रियल टाइम एनालिसिस का मतलब ये होता है कि बिल्कुल एक नैनो सेकंड का भी यहाँ पे देरी नहीं होगा। आप जैसे ही कुछ दबाओगे कुछ ना कुछ काम होगा, मतलब फ़ोन काटने का बटन दबाए तो कट जाएगा, आपने एटीएम की पिन डाली तो ट्रांजेक्शन हो जाएगा, आपने मान लो नौ दबा दिया तो कस्टमर केयर से बात मतलब घंटी जाना चालू हो जाएगी और उधर से रिस्पॉन्स आना चालू हो जाएगा कि कृपया प्रतीक्षा करें, आप लाइन पे हैं। मतलब ये चीज़ रियल टाइम पे होगी। Based on the data analysis the control action can be triggered through the web app और मोबाइल एप्लीकेशन। तो इसमें भी चौथे लेवल की तरह सारी चीज़ें हैं एक्सेप्ट वन थिंग कि इसमें कोऑर्डिनेट नोड को जोड़ दिया गया है। आसान था, इसको भी ख़त्म करते हैं। आखिरी में आते हैं लेवल फाइव के बाद में कोई लेवल ही नहीं है। So what we have understood, sense करो, ट्रांसपोर्ट करो, स्टोर करो, एनालाइज करो, कंट्रोल करो, शेयर करो। उल्टा देखोगे तो कौन शेयर कर रहा है? एक पर्टिकुलर जो भी आप एप्लीकेशन के द्वारा जिस चीज़ को कंट्रोल कर सकते हो वहीं से आप एनालिसिस करते हो, जो चीज़ आपकी क्लाउड में स्टोर होती है, जो कि ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू मतलब नेटवर्क के थ्रू आपको किसी ना किसी सेंसर के द्वारा कोई चीज़ मिल रही होती है। तो ये एक्चुअली में लेवल्स हैं अलग अलग, ठीक है। तो हमने ये समझा कि ये इसकी प्रोसेस है IoT के लेवल्स की, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा फ़र्ज़ करिए ये एक ऐसी जगह है जहाँ से आप डेटा को देख रहे हो, ये एक ऐसी जगह है जहाँ से आप डेटा को एडिट कर रहे हो, ये एक ऐसी जगह है जहाँ से आप डेटा को, जहाँ डेटा को आप स्टोर कर रहे हो, ठीक है। चलो मैं क्या क्या बोला फिर से आप लोगों को लिख के बता देता हूँ। ये है आपका एप्लीकेशन, ठीक है, ये है आपका कंसेप्ट, या इसको अपन बोलेंगे लॉजिक, लॉजिकल, जो भी लिखना हो, और इसको बोलेंगे अपन फिजिकल, फिजिकल, <clears throat> ठीक है। समझ में आई बात? डेटा को अगर देखना होगा कहाँ से देखोगे? आप लोग मीटिंग में हैं कि नहीं है?
Yes sir.
Yes sir.
अरे वाह, अच्छा किया बता दिए। जब भी डेटा को देखना होगा तो कहाँ से देखोगे डेटा को? ऊपर से देखोगे एप्लीकेशन से?
है ना?
Yes sir.
ओके, अब एक और डायग्राम देखो, ऐसा लगेगा जैसे सेम टू सेम है बट टोटली डिफरेंट बनेगा वो। ये मैं एक तो डायग्राम लाता हूँ जिस पे लिख देता हूँ <clears throat> क्या लिख देता हूँ भाई, कोई भी सॉफ्टवेयर का नाम बताओ जो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का सॉफ्टवेयर है, जैसे कि M S Access. M S Access आप लोगों ने सुना है तो MS Access लिख देते हैं। और एम एस एस क्यू एल जो है ये भी एक बहुत फेमस सॉफ्टवेयर है, इसको भी लिख देते हैं। क्या डिफरेंस है मत पूछना, जस्ट मैंने दो ठो नाम लिख दिए। अब अपन नीचे आते हैं। <clears throat> नीचे आते हैं तो अपने को एक तो और छोटा सा डायग्राम बनाना है लाइक दिस, और दो ठो डंडा बना देते हैं भाई ऐसा ऐसा, और एक और सर्किल बना देते हैं यहाँ पे। ये बन गया एक ठो ड्रम छोटा सा, बट लुक्स लाइक। ठीक है भाई। तो अगर किसी भी यूज़र को, अच्छा यूज़र तो यहाँ पे मैंने बनाया ही नहीं, तो मैं यहाँ पे यूज़र भी बना देता हूँ। ये रहा यूज़र, यूज़र थोड़ा ऊपर आएगा तो इसको अपन थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। ये है यूज़र नंबर वन, ये है यूज़र नंबर टू, ये है यूज़र नंबर थ्री। तो ये तीन यूज़र अलग अलग बैठ के काम कर रहे हैं। किस पे काम कर रहे हैं? किसी में भी कर सकते हैं, MS Access में कर सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल में कर सकते हैं। और डेटा कहाँ से निकाल रहे हैं? ये आपका डेटाबेस है। ठीक है चंचल, क्लियर है यहाँ तक?
यस।
अब आप खुद मेरे को डिसाइड करके बताओ कि कौन सा आर्किटेक्चर है और कौन सा लेवल है।
सर जो पहले है वो लेवल है और राइट साइड वाला आर्किटेक्चर।
हम्म, राइट साइड वाला आर्किटेक्चर क्यों है, इसका भी जवाब दीजिए।
सर उसमें पता चल रहा है ना कि कौन कौन किसमें और कैसे काम कर रहा है।
ठीक, मतलब कार्यशैली पता चलती है आर्किटेक्चर में। और लेवल से क्या पता चलता है? लेवल से हमको तीन चीज़ें पता चलती है। पहला, आपका डेटा जो है उसमें क्या है, कहाँ से दिखेगा आपको? एप्लीकेशन लेवल से। या इसका और अच्छा नाम मेरे को याद आया अभी, वो भी मैं यहाँ पे लिखने में कोई हिचकिचाहट नहीं है मेरे को, मैं उसको लिखूंगा तो आप लोग को और अच्छे से क्लियर होगा। यहाँ पे मैं इसका नाम बदल के लिख दे रहा हूँ व्यू लेवल। ठीक है, मतलब जहाँ से आप डेटा को देखते हैं एक वो लेवल होता है, जहाँ आप किस तरीके से डेटा को स्टोर करते हो एक वो लेवल होता है, और कहाँ पे मतलब आपका डेटा कहाँ पे स्टोर है, ये आंसर देगा आपका physical level, where your data is stored.
How your data is stored आपको कहाँ से पता चलेगा? लॉजिकल से। कैसे आपका डेटा स्टोर हुआ है और क्या है आपके डेटाबेस में, मतलब क्या, कैसे और कहाँ, ये तीन चीज़ों के जहाँ जवाब मिलते हैं उसको अपन बोलते हैं लेवल। यही आपका DBMS के तीन लेवल हैं जो आप लोग अभी सब्जेक्ट पढ़ोगे ना, DBMS का पहला यूनिट का पूरा का पूरा थ्योरी यही है कि DBMS के तीन अलग अलग लेवल होते हैं, व्यू लेवल, लॉजिकल लेवल और फिजिकल लेवल। इस लॉजिकल लेवल को कंसेप्चुअल लेवल भी बोला जाता है और ये डेटाबेस का आर्किटेक्चर है। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी जैसे डेटा डिक्शनरी है वगैरह वगैरह, क्योंकि आर्किटेक्चर बहुत ज़्यादा डिटेल में रहता है। तो हमने जब आर्किटेक्चर पढ़ा तो उसमें चार अलग अलग चीज़ें थी, समझ गए? उसका एक डायग्राम भी था, वो डायग्राम सेम है क्या?
यस सर वो गे, गेटवे वाला।
गेटवे वाला। तो वो डायग्राम जो है आपके IoT के लेवल से सेम नहीं होगा, IoT के लेवल्स अलग अलग हैं। लेवल ज़ीरो में क्या होता है, लेवल वन में क्या होता है, लेवल टू में क्या होता है, इसके अलग अलग लेवल्स बने हैं। अब DBMS का तो कोई लेवल ही नहीं होता, आई मीन लेवल नहीं होता मतलब लेवल हैं, लेवल्स हैं, बट ये इसका पहला लेवल है फिजिकल लेवल, डेटा स्टोर हो रहा है। दूसरा लेवल है कंसेप्चुअल लेवल, जहाँ पे डेटाबेस को बनाया या मैनिपुलेट किया जा रहा है। तीसरा जो लेवल है जहाँ से यूज़र का एक्सेस होता है, अपन उसको बोलते हैं। आया समझ में?
Yes sir.
So the question was important, so I explained it. आगे बढ़े अगले टॉपिक की ओर।
Yes sir.
तो हमारा अगला टॉपिक क्या था वो हमको सिलेबस में जाके देखना पड़ेगा।
Yes sir.
एक बार फिर से रिवाइज करो।
सर सुनाई नहीं दिया लास्ट का।
मैं बोला कि IoT हम लोग पढ़ाई इसलिए नहीं कर रहे हैं कि IoT क्या होता है, कैसे होता है, बस इतना ही नहीं है ये सब्जेक्ट। ये जो सब्जेक्ट है ना, ये आपको ये भी सिखाएगा कि IoT जो है आप बनाओगे कैसे, उस तरीके का कोई एप्लीकेशन को डेवलप करोगे कैसे। तो इसके लिए आपको डिज़ाइन मेथोडोलॉजी, डिज़ाइन मेथोडोलॉजी का मतलब किसी चीज़ के डेवलप होने में क्या क्या चीज़ें शामिल की गई उसको अपन मेथोडोलॉजी बोलते हैं। जैसे रिसर्च मेथोडोलॉजी इसलिए पढ़ाया जाता है किसी रिसर्च वाले को ताकि वो रिसर्च कैसे किया जाता है वो शुरू कर सके, मतलब शोध करना शुरू कर सके, इसलिए उसको रिसर्च मेथोडोलॉजी पढ़ाया जाता है। एक ही सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है किसी भी स्कॉलर को। जैसे आप एमफिल भी करोगे, MSC IT के बाद, एमफिल के बाद या कोई भी मास्टर डिग्री के बाद में, तो आपको रिसर्च मेथोडोलॉजी पढ़ाया जाएगा। तो इसके ही पार्ट में डिज़ाइन मेथोडोलॉजी भी आता है, जिसमें ये सिखाया जाता है कि डिज़ाइन आखिर किया कैसे जाता है किसी चीज़ को। बात समझ में आई अब? तो IoT जो है किसी न किसी एक यूनिक सिचुएशन, मतलब किसी एक हल के लिए अपन डिज़ाइन करेंगे। Designing for the IoT of things is the designing of connected products. मतलब जब आप IoT को डिज़ाइन कर रहे हो तो इसका मतलब ये होता है कि आप बहुत सारे प्रोडक्ट्स को कनेक्ट करोगे। IoT system combine physical and digital components that collect data from physical device and deliver actionable operational insights. तो जब आप एक IoT system को डिज़ाइन करते हो तो आप क्या करते हो एक्चुअल में, फिजिकल डिवाइसेस को, और बहुत सारे एक्शनेबल और ऑपरेशनल इनसाइट्स को एक साथ कनेक्ट करते हो। These components include physical devices, sensors, data extraction and secure combination. तो फिजिकल डिवाइसेस आप सभी को पता है, जितने भी आप कंप्यूटर के डिवाइस देखते हो अपने इर्द गिर्द, वो सब के सब फिजिकल डिवाइसेस में आ जाते हैं। सेंसर्स उसमें नहीं आते थे अभी तक, लेकिन अब सेंसर्स भी आएंगे, मतलब कुछ सेंसर्स लगाना, जैसे कैमरे का ही सेंसर आप एग्जांपल के लिए ले सकते हो, सेंसर्स भी लगाया जाएगा। डेटा एक्सट्रैक्शन करने के लिए मतलब डेटा को निकालने वाली चीज़ें। अब डेटा का एक्सट्रैक्शन का मतलब क्या होता है, किसी को पता है यहाँ पे? डेटा एक्सट्रैक्शन मतलब एक्सट्रैक्शन कैसे टूमेन?
No sir.
कमल, डेटा एक्सट्रैक्शन मतलब?
नहीं पता सर।
अच्छा ठीक है। आ, तो ये जितने भी टॉपिक्स हैं, अब वापस हम लोग चलते हैं IoT के आर्किटेक्चर में। IoT के आर्किटेक्चर में आपको यही सारी चीज़ें दिखी थी कि नहीं चंचल? थोड़ी देर पहले आपने सवाल किया था इसलिए मैंने बताया आपको।
Yes sir.
और उसके जस्ट बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा, IoT के लेवल्स। तो IoT के लेवल्स में ये सारे के सारे जो लेवल्स में हमने कैसे IoT काम करता है देखा था, तो यही सारी जो चीज़ें हैं, यही सारे कंपोनेंट जो हैं हमने देखे थे। तो these components include physical devices, sensors, data extraction and secure communication, ये एक साथ लिखा हुआ है, डेटा को एक्सट्रैक्ट करना और सिक्योर कम्युनिकेशन प्रोवाइड कराना, gateways, cloud servers, analytics and dashboard, see figure 1.12। तो ये फिगर क्या है, 1.11 है, और इसके बाद वाले पेज में आपका फिगर पॉइंट वन टू है। कहाँ पे है यार वन टू?
सर इसके भी बाद वाले में है।
ओके, उसका फ़ोटो भेजना पड़ेगा, I will send it now. हम यहाँ पे इस डायग्राम पे लिखे हुए हैं, ये आपका 1.12 डायग्राम है। तो purpose requirement, process model specification, domain model specification, information model specification वगैरह वगैरह। अब देखो आप लोग ध्यान से इस डायग्राम को, तो इसमें एक, दो और ये तीन, तीन पार्ट में इसको मेन डिवाइड किया गया है। दिख रहा है आप लोगों को? तभी इसमें क्या किया है, इसको डार्क हाईलाइट किया हुआ है। तो आप अगर यहाँ ध्यान से देखोगे तो IoT level specification और एप्लीकेशन डेवलपमेंट, ये सारी चीज़ें लिखी हुई है ना। तो एक IoT के एप्लीकेशन बनाने के लिए आपको इतने काम करने पड़ेंगे। कितने काम? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 काम करने पड़ेंगे एक सिंगल IoT application बनाने के लिए। जो बोला वो समझ में आई बात? कैसे का चंचल?
Yes sir.
अब ये काम क्या क्या है, इसी का जो डिटेल है वो आपका ये पूरा टॉपिक चल रहा है ना। तो अभी हमने डायग्राम देख लिया है, अभी उसके बारे में अपने को ज़्यादा डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। अब इन्हीं सब चीज़ों पे चर्चा होगी। सबसे पहला क्या है, आप खुद ही देख सकते हैं, लिखा हुआ है यहाँ पे पर्पस एंड रिक्वायरमेंट्स स्पेसिफिकेशन। कुछ दिन पहले की बात है और मैं उसका जिक्र इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को क्या है, नए और पुराने से मतलब नहीं है मुझे। आप जितने भी सुनने वाले लोग हो ना, आप लोग एक बात को कभी भूला मत करो। जब मैंने पढ़ाना आप लोग को चालू किया था शुरुआत में कॉलेज के दौर में, तो आप लोगों को शायद कहीं ना कहीं बताया था कि जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का काम होता है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, इसके स्टेजेस होते हैं ये। और बोला भी था मैंने कि कभी इसको भूलना मत आप लोग। इसमें सबसे पहले अपन क्या करते हैं, सर्वे करते हैं, एनालिसिस करते हैं, डिज़ाइन करते हैं, डिज़ाइन करने के बाद में इम्प्लीमेंटेशन करते हैं। कभी सुने हो क्या मेरे से वाला चीज़?
Yes sir.
परितोष तुम? इम्प्लीमेंटेशन के बाद में होता है
Yes sir.
Coding and implementation बोलते हैं इसको। और लास्ट में होता है क्या, डिबगिंग।
डीबगिंग।
डिबगिंग के बाद में ठीक है, हो गया, बन गया, मेंटेनेंस लगा देते हैं सीधा। मतलब एक आध दो टॉपिक छूट भी जाए तो कोई दिक्कत ना है, चलता है। बट बेसिकली सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का यही काम होता है। तो आप कोई भी चीज़ बनाओगे तो इतनी सारी चीज़ें तो आपको करनी ही पड़ेगी ना। मतलब आप अब आप कोई प्रॉब्लम का भी अगर सॉल्यूशन निकालोगे तो पहले सर्वे करोगे कि प्रॉब्लम क्या है, फिर उसको एनालाइज करोगे, मतलब विश्लेषण करोगे, फिर उसका सॉल्यूशन का डिज़ाइन बनाओगे, फिर कोड लिखोगे, फिर उसको देखोगे कोई एरर तो नहीं आ रहा है। फिर मेंटेनेंस का मतलब होता है कि समय समय पर अगर कोई समस्या आते जा रही है तो उसको अपन सुधारते जाते हैं। यही चीज़ हम लोग को जब Programming डेवलपमेंट पढ़ाया जाता है तो ये टॉपिक से अपन होके गुजरते हैं। अब यहाँ पे जैसे ही आपको सबसे पहला चीज़ दिखाई देता है कि पर्पस एंड रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन, तो इसका मतलब क्या होने वाला है आपको समझ में आ गया। मतलब आप जब बिना किसी पर्पस के किसी चीज़ को बना सकते हो क्या आप? This is the question. खुशबू से ही पूछ रहा हूँ कि भाई आपके पास में पर्पस ही नहीं है, उद्देश्य ही नहीं, तो आप क्या बनाओगे?
नहीं sir.
सॉफ्टवेयर बनाने का मतलब होता क्या है? कोई भी चीज़ को बनाने का मतलब होता क्या है? उसका कुछ ना कुछ एक उद्देश्य होता है। आप एक बैलगाड़ी क्यों बनाते हो? आप एक हल क्यों बनाते हो? आप एक ट्रैक्टर क्यों बनाते हो? तो भाई हम IoT पढ़ रहे हैं, IoT को डिज़ाइन करने वाले हैं, उसका डिज़ाइन टेक्नोलॉजी देखने वाले हैं। तो IoT को डिज़ाइन करने के लिए, एक IoT डिवाइस बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ें लगेंगी, उसका पहला टॉपिक है पर्पस एंड रिक्वायरमेंट्स स्पेसिफिकेशन। मतलब इतना इतना बता दिया आप लोगों को कि अब इसमें जो पढ़ने वाले हम लोग, आपको आसानी से समझ में आने वाला है। करेक्ट बोला कि नहीं भाई? हैं जी?
Yes sir.
तो अब सुनिए, the first step in IoT design methodology is to define the purpose of requirements of the system. तो सबसे पहला स्टेप यही होता है कि हमारा क्या उद्देश्य है और हमें क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता है। इस चीज़ को आपको लिखना पड़ेगा एग्जाम में। अगर पूछ दिया कि IoT Design Methodology को समझाइए, तो आपको लिखना पड़ेगा कि भाई हमारा क्या पर्पस है और क्या रिक्वायरमेंट्स है, ये बताया जाता है पर्पस और रिक्वायरमेंट्स स्पेसिफिकेशन में।
आगे बोलता है कि in this step the system purpose, behaviour and requirements such as data collection requirements, data analysis requirement, system management requirements, data privacy, data security requirements, user interface requirements are captured. इसमें इतनी सारी चीज़ों का जमावड़ा किया जाता है। क्या क्या चीज़ें फिर से सुना रहा हूँ, मतलब आप इसमें क्या क्या चीज़ों को इकट्ठा करोगे। देखो सर्वे का नाम बदल के क्या कर दिया है, इसको रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन कर दिया। एक्चुअल में जब अपन किसी चीज़ का सर्वे करते हैं तो अपन एक्चुअली में रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन ही देते हैं। जैसे मैं सर्वे करने निकलूं कि मेरे कॉलोनी की जनसंख्या कितनी है, या ये पता करने निकलूं कि मेरे कॉलोनी में बारहवीं क्लास बारहवीं कक्षा में पढ़ने वाले कितने बच्चे हैं, करेक्ट? हाँ बोलो रे।
Yes sir.
तो मैं घर घर जाके क्या सवाल पूछूंगा? मेरा पहला सवाल क्या होगा? आपके घर में कोई स्कूल में पढ़ते हैं क्या, ये पूछूंगा ना।
हाँ sir.
Yes sir.
हाँ, उसके बाद फिर उसका जवाब क्या होगा? हाँ पढ़ते हैं। उसके बाद फिर मैं पूछूंगा दूसरा सवाल, कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? तो बोलेंगे बारहवीं में। अच्छा ठीक है, बारहवीं में कौन सा विषय लेके पढ़ रहे हैं? तो बताएगा बायोलॉजी। ठीक है, धन्यवाद बोल के निकल जाऊंगा। तो ऐसा करने से मुझे पता चल जाएगा कि अगर मेरे घर में टोटल, मतलब मेरे कॉलोनी में टोटल अगर मान लीजिए दो सौ घर हैं, दो सौ घर में कितने बच्चे लोग जो हैं वो बारहवीं कक्षा में पढ़ते हैं। इसको बोलते हैं रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन, मतलब पता लगाना कि अपना क्या कहते हैं। तो इसमें अपन किस प्रकार के सवाल हैं, सबसे पहला सवाल ये है कि हम इसमें डेटा कलेक्शन रिक्वायरमेंट्स, हमको किस प्रकार का डेटा की आवश्यकता पड़ेगी, डेटा एनालिसिस रिक्वायरमेंट क्या होगी, कैसे डेटा को विश्लेषित करेंगे, system management requirements, data privacy and security requirements, user interface requirements are captured. इसमें इस तरीके इतने प्रकार के डेटा को कैप्चर किया जाता है। समझ में आ गया?
Yes sir.
तो ये देखो डायग्राम जो है धीरे धीरे आपको आसान लगने लग जाएगा। लग गया आसान अभी से? हैं जी।
हाँ सर।
अब दूसरा है आपका process model specification, define the use cases. मतलब इसको भी पढ़ के समझाना बेहतर है। The second step in the IoT methodology is to define the process specification. In this step the use cases of the IoT system are formally described based on the derived from the purpose and requirement specification. ऐसा तो नॉर्मली नहीं होता कि जो चीज़ आज आप बनाने निकलोगे तो पहले से वो बनी बनाई ना मिले। ऐसा होगा क्या परितोष कि तू बोलेगा चलो मैं एक बाइक बनाता हूँ, तो कुछ नया आइडिया है क्या उसमें? बाइक ही तो बनाएगा क्या, पहले से बनी बनाई नहीं मिलेगी।
नहीं सर।
तो प्रोसेस स्पेसिफिकेशन का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है? The second step in the IoT design methodology is to define the process specification. ये इसका दूसरा स्टेप है, बस इतना ही लिखा है ना अंग्रेजी में। यहाँ पे टुमेन को बता दूं मैं, टुमेन भैया यहाँ पे सिर्फ इतना लिखा है कि ये दूसरा स्टेप है। आगे बोलता है कि in this step the use cases of the IoT system are formally describe. मतलब हम इस चीज़ का क्या उपयोग करेंगे ये बताया जाता है इस स्पेसिफिकेशन में। मतलब हम जो चीज़ बना रहे हैं, से फॉर एग्जांपल हम जूसर बना रहे हैं, तो जूसर से क्या जूस, मतलब जूस कैसे निकलेगा ये इसमें बताएंगे अपन। समझ गए? आसान था।
Yes sir.
तीसरा स्टेप है डोमेन मॉडल स्पेसिफिकेशन। डोमेन हमेशा बताता हूँ, जब भी सुनो तो एक ही चीज़ समझना, डोमेन का मतलब होता है मुख्य, मुख्य मॉडल स्पेसिफिकेशन। एग्जैक्टली ये चीज़ क्या करेगी ये इसमें पता चलेगा। The third step in the IoT design methodology is to define the domain model. This model describes the main concept. लिखा है ना मुख्य कंसेप्ट कि नहीं लिखा है?
Yes sir.
तो मेन के आगे डो लगा, डू लगा दो तो डोमेन हो जाता है, और डोमेन बोले तो बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है बच्चों के लिए, तो ऐसा कुछ नहीं है, डरने का बात नहीं है यहाँ पे।
लिखा है सर।
Domain is the main concept. Entities and objects, उसमें क्या क्या वस्तुएं इस्तेमाल की गई हैं, क्या क्या निर्देश हैं in the domain of IoT system to be design, मतलब अपन क्या डिजाइन करने वाले हैं एग्जैक्टली वो चीज़ आप इसमें बताओगे। It also define the attributes of the objects and relationship between the objects. इसमें आप बताओगे कि आप जो चीज़ बना रहे हो उसके अंदर क्या क्या एट्रीब्यूट्स हैं, उसका एक दूसरे के साथ में क्या क्या रिलेशन है। एक उदाहरण देता हूँ, फिर से वही जूसर को ले आते हैं। उस जूसर में ब्लेड लगाओगे, कटर लगाओगे, एक डब्बा लगाओगे जिसमें जूस निकलेगा, एक मोटर लगाओगे, और इन सब का एक दूसरे से क्या संबंध है वो बताओगे। आई बात समझ में?
Yes sir.
It also defines the attributes हो गया। The domain model provides an abstract representation of the concepts, objects and entities and entities कहाँ गए रे? इसी टाइम पे सबको फोन करना रहता है एक्चुअली में। The domain model provides an abstract representation of the concepts. Abstract का मतलब भी आप ऐसे ही समझना कि एग्जैक्टली क्या करने वाला है यही बताने का काम करता है ये। In the IoT main domain, independent of any specific technology और प्लेटफॉर्म, मतलब ये चीज़ बाकी टेक्नोलॉजी से स्वतंत्र होगी और ये जो हम बनाने वाले हैं बिल्कुल स्पेसिफिक एक चीज़ बनाने वाले हैं, ऐसा पता चलना चाहिए डोमेन नेम सिस्टम से। अब देखो, समझ गए आप लोग इतना?
Yes sir.
Yes sir.
अब आप एक बात बताओ, जब कंपनी कोई नई गाड़ी लॉन्च करता है, जैसे बजाज कंपनी का अपन एग्जांपल ले लेते हैं। बजाज कंपनी जब भी कोई नई गाड़ी या वही पुरानी गाड़ी को लॉन्च करता है, जैसे प्लेटिना, हद हो गई यार, नहीं उठा रहा है कोई फ़ोन तो समझना चाहिए ना, बिजी आदमी। ओके, तो नया मॉडल जब वो लॉन्च करता है तो उसका नाम नया क्यों रखता है, पुराना ही नाम से क्यों लॉन्च नहीं करता? जैसे पल्सर आती है, पल्सर अभी भी आती है ना, पंद्रह साल से आ रही है, तो उसके नाम में थोड़ा सा चेंजेस क्यों कर देता है वो?
Yes sir.
कोई आइडिया किसी के पास इसका जवाब?
सर अपडेट भी होते हैं ना?
बोले तो।
सर यानी कलर में अपडेट होता है या कुछ और अपडेट होता है?
अच्छा ठीक है, जैसे मैं बोलूँ पल्सर 150 मैं ख़रीदा हूँ, ठीक है, तो आप ये कैसे पता करोगे कि नया ख़रीदा हूँ कि पुराना ख़रीदा हूँ?
यस सर।
किस सवाल से करोगे?
सर कौन सी ईयर में लॉन्च हुआ है उसके हिसाब से, जैसे पल्सर ट्वेंटी ट्वेंटी करके आप लॉन्च करते ना जी सी launch.
अच्छा, मैं मेरे पास में एक बजाज डिस्कवर है। मैं मतलब सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ ताकि आप लोग को एकदम एग्जैक्टली डोमेन मॉडल स्पेसिफिकेशन जो है ना एकदम एग्जैक्टली क्लियर होना चाहिए, इतना सा भी डाउट नहीं होना चाहिए, भले आप समझ गए हो तो भी से।
Yes sir.
तो अगर मेरे पास में बजाज डिस्कवर है तो आप लोग कैसे पता करोगे कि वो नया है कि पुराना है?
मॉडल से सर।
मॉडल से पता करोगे, ठीक। आप लोगों को ये जानकारी है कि बजाज डिस्कवर का प्रोडक्शन अब बंद हो चुका है?
Yes sir.
2020 was the last Bajaj Discover के लिए। हो सकता है कि फिर से रीलॉन्च कर दे, जैसे सी टी हंड्रेड बीस साल पहले आती थी, उसको फिर से रीलॉन्च कर दिया उसने। ओके, मॉडल जो है जैसा जवाब मिला, तो जब हम किसी चीज़ को बनाएंगे तो साथ ही साथ उसका मॉडल नंबर बनाना पड़ेगा कि नहीं?
हाँ सर।
Yes sir.
एग्जैक्टली, तो ये इसीलिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, डोमेन मॉडल स्पेसिफिकेशन। तो बजाज जब भी कोई गाड़ी बनाता है तो उसका मॉडल नेम जो है नया रखता है, बाकी सारी चीज़ें सेम रहती हैं। अब जैसे एक्टिवा था, होंडा एक्टिवा है, कोई चेंजेस नहीं है। होंडा एक्टिवा आप 20 साल पुरानी चला लो और अभी की चला लो, कुछ डिफरेंस आपको नज़र नहीं आएगा। लेकिन वो क्या करता है, one G, two G, three G, four G, five G वगैरह वगैरह जी, ये जी ओ जी लगाते जाना था। वो क्या मतलब कोई क्या 100 का माइलेज देने लग जाती है क्या सिक्स जी लगाने से? देगी तो वही 40-45 का माइलेज। आई बात समझ में?
Yes sir.
बस नया नया स्टिकर चिपका दो, कस्टमर बढ़िया एकदम मस्त खुश हो जाता है कि हाँ यार इस दिवाली में तो 1 लाख रुपए की एक्टिवा खरीदूंगा। उसको 25,000 की जो पुरानी एक्टिवा है ना, उसके इंजन में पता नहीं क्या खराबी नजर आ जाती है। आप खोल के मत देखो, ऐसे ही बता रहा हूँ आपको, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। वही चैन स्प्रॉकेट लगेगा, वही ऑयल डलेगा, वही पेट्रोल डलेगा, उतना ही माइलेज देगी, बस थोड़ा सा चेंजेस रहता है, नहीं दिखती है चकाचक। समझ गए बात को?
Yes sir.
Yes sir.
Exactly. अब आप लोग डोमेन मॉडल स्पेसिफिकेशन अच्छे से समझ गए, मेरे को संतुष्टि हो गई। उसके बाद में आता है information model specification. The fourth step in the IoT design methodology is to define the information model. Information model defines the structure of all the information in the IoT system. ये सारी सूचनाएं देता है कि ये मॉडल क्या-क्या करने वाला है। से attributes of virtual entities, relations, मतलब उसके एट्रीब्यूट्स जो हैं, वर्चुअल एट्रीब्यूट्स जो हैं, वर्चुअल एंटिटीज जो हैं वो क्या करेंगी। Information does not describe the specifies, uh, specifics स्पेसिफाइज एक स्पेसिफिक्स है of how the information is represented और स्टोर्ड। इंफॉर्मेशन मॉडल जो है ये कभी नहीं बताता कि इंफॉर्मेशन कैसे स्टोर हुई है। क्या बताता है वो कि ये एग्जैक्टली जो स्ट्रक्चर है जो हमने बनाया है वो क्या करने वाला है। ठीक, बिल्कुल वैसे ही जैसे एक्टिवा आप खरीदने जाते हो तो आपको क्या पता चलता है कि ये गाड़ी कितना माइलेज देगी, लेकिन कैसे इतना माइलेज देगी ये आपको कोई नहीं बताने वाला। ओके,
Yes sir.
फिर आता है services specifications. The fifth step in the IoT design methodology is to define the service specifications. Service specifications define the services in the IoT system. मतलब क्या करो, दो लाइन तो ऐसी झिला दो, ये आप लोग भी करके आना कि ये पांचवा स्टेप है और ये क्या है, सर्विसेज बताता है। जो यहाँ पे लिखा है उसी को यहाँ पे लिख दो, है ना। आसान है कि नहीं? कितना आसान काम है बताओ।
Yes.
Yes sir.
किताब लिखना कितना आसान काम है और पढ़ाना थोड़ा मुश्किल काम हो जाता है। Service types, service input output, service in end points, service schedule, service का प्री कंडीशन एंड सर्विस के इफेक्ट्स। मतलब सर्विस जो है ये ये सारी चीज़ें होंगी। तो पांचवा भी आसान था, इसको भी छोड़ो। IoT का लेवल स्पेसिफिकेशन, अब ये IoT के कौन से लेवल में आता है, वन में आता है, टू में आता है, तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि the six step in the IoT design methodology is to define the IoT level for the system. तो कभी-कभी क्या है, मैं अंतर्यामी तो बिल्कुल भी नहीं हूँ, एक गुरु जी हूँ, तो ये छः स्टेप के बाद में आप लोगों का कोटा जो है फुल हो गया होगा। सर प्लीज़ बाकी कल पढ़ा देना please, am I right?
Yes sir.
बस एक ही है सर, बाकी लोग?
Yes sir.
हाँ, अच्छा लगा सुन के। आई I mean mean, थोड़ा सा समझना चाहिए। ओके, तो थोड़ा सा पीछे चलते हैं अपन। पीछे जाने के लिए अपन आगे जाते हैं कि ये जो डायग्राम है इसके हम लोगों ने कितने मॉडल्स देखे हैं, IoT लेवल स्पेसिफिकेशन तक देखा है, ठीक है। तो इतना पॉइंट्स आप एक बार रिवाइज कर लेना, आप ही लोग की किताब से पढ़ाया हूँ, बालाजी में भी ज़रूर दिया होगा, ऐसे ही दिया होगा। तो ये डायग्राम्स को रटने का बहुत अच्छा तरीका है कि पहले डायग्राम रट लेना, उसके बाद इसमें दो दो तीन तीन लाइन सबको छाप के आना है। अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो बड़ा मज़ा आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक लग रहा है ये IoT डिज़ाइन टेक्नोलॉजी या मेथोडोलॉजी, तो इसके बारे में आप लोग अच्छे से पढ़ाई कर लेना। हाँ पूछो, कौन क्या बोलने वाला है?
Sir.